नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिलाष पाटिल और मैं स्वागत करता हूँ मेरे चैनल GAME OF CANDLES में। तो आज आपको ऐसे दो STOCKS बताऊंगा, दिवाली के लिए ये STOCKS है, आप कल भी इसे खरीद सकते हैं, कल मार्केट खुलेगा तो कल खरीदो और 10-15 दिन होल्ड करके बेच दो, आपको आराम से 8 से 10% जो है वो आपके कैपिटल पे बन जाएंगे। यानी आप 1 लाख रुपए लगाते तो 1 लाख रुपए पे आपको 8-10 हज़ार रुपये आराम से प्रॉफिट हो सकता है। ठीक है, तो 10-15 दिन में 8-10 हज़ार रुपये प्रॉफिट यानी, यानी 7-8% आठ दस, आठ दस परसेंट बहुत हो जाता है और यह आराम से दे सकता है स्टॉक। इसमें आपको स्टॉप लॉस, टारगेट सब कुछ बताऊंगा, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना। और ठीक है, और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि ये कोई मेरी रिकमेंडेशन नहीं है कि बाई करो ये करो, ये सब कुछ जो कुछ वीडियो बना रहा हूँ, जो भी कुछ बता रहा हूँ वो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, ना ही मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट हूँ, ना ही कुछ हूँ। तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर, एडवाइज़र से भी एडवाइस ले सकते हो और आपका पैसा है तो आपके पैसे की आपकी जिम्मेदारी होगी अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो। बट आपकी वीडियो ये काम के होने वाली है, अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको 8 से 10% जो है वो रिटर्न यहाँ पे मिल सकते हैं। ठीक है, तो आपने टाइटल पढ़ा ही होगा कि ये दो स्टॉक खरीदो और 10-15 दिन में बेच दो। ठीक है, तो पहला स्टॉक इसमें का जो है वो, वो है पिडिलाइट इंडस्ट्रीज। तो पिडिलाइट इंडस्ट्रीज सबको ही पता है, बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत यानी सबको इसका नाम पता है। तो इसमें कुछ पैटर्न दिखाई दे रहा है मुझे, एक सपोर्ट पे मार्क अभी ये वाला स्टॉक है, यानी क्या है कि यहाँ पे अगर वीकली टाइम फ्रेम अगर देखी जाए, यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे दिखाई दे रहा है क्लियरली कि यहाँ पे एक सपोर्ट पे ये स्टॉक है और यहाँ पे एक बड़ी वाली ट्रेंड लाइन भी बन रही है। अगर वो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी होगी तो आप ऐसी कर सकते हो कि यहाँ से अगर खींचा तो ये लाइन अभी ये यानी स्टॉक जो है वो एक पर्टिकुलर एक सपोर्ट पे आया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ से ये स्टॉक जो है वो रैली बता सकता है, यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट भी लेते हुए दिख रहा है। अगर डेली टाइम फ्रेम पे आ जाते, डेली टाइम फ्रेम पे आने के बाद, ये आपको वीकली टाइम फ्रेम तो दिख गया होगा, डेली टाइम फ्रेम पे आने के बाद यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन रही है। और ऑलवेज मुझे मैक्सिमम, मैंने बहुत बार वीडियो में बोला है कि मैक्सिमम मेरे जो रिटर्न होते हैं वो यानी जो भी मैं कुछ STOCK MARKET से कमाता हूँ, मार्केट से कमाता हूँ, वो मेरे SWING TRADING से होता है। मैक्सिमम इनकम मेरा SWING TRADING से ही है, ऑप्शंस TRADING से कम है अभी, क्योंकि कैपिटल भी मैंने उतनी कम यूज कर रहा हूँ ऑप्शंस TRADING में। जब एक कंसिस्टेंसी और प्रॉफिट आपको दिखाने लायक मैं कुछ बन जाऊंगा तब आपको प्रॉफिट दिखाऊंगा। ऐसा नहीं है कि मैं लॉसेस में हूँ, प्रॉफिट में ही हूँ, बट जब मैं दिखाना चाहूँगा तब आपको दिखा दूंगा। तो SWING TRADING में मैक्सिमम इनकम होती है, आप भी ये हर कोई कर सकता है, हाउसवाइफ हो, स्टूडेंट हो, बिजनेस हो, कुछ भी हो, आप SWING TRADING हर कोई कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो मेरा स्टॉक है, यहाँ पे ये स्टॉक जो है ये पिडिलाइट इंडस्ट्री है और यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन बन रही है। ऑलरेडी ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो चुका है। अगर आपको खरीदना ही है तो इसको 2500 के ऊपर जैसे ही निकलता है, 2500 के ऊपर निकलने के बाद डायरेक्ट 2600 या फिर सत्ताईस सौ के टारगेट देखने को आपको मिलेंगे। छब्बीस सौ पे भी आप अगर एग्जिट करते हो तो चार पाँच परसेंट के आसपास, साढ़े चार परसेंट के आसपास आपको रिटर्न आराम से आपके कैपिटल पे मिल जाएंगे, जो भी आप कैपिटल लगाते हो। अगर सत्ताईस सौ का रिटर्न लेते हो तो आराम से आठ दस परसेंट के हिसाब से एक ही स्टॉक आपको दे देगा, ठीक है। तो आपके ऊपर है कितने दिन होल्ड करना है, आप दिवाली की पिक समझ के भी इसे इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर इसमें स्टॉप लॉस आपको पुट करना ही है तो सिंपल रखना कि जब ये पच्चीस सौ के ऊपर निकलेगा तो दस पॉइंट का स्टॉप लॉस लग देना, यानी कि चौबीस सौ यानी टू फोर नाइन जीरो का भी आप एट फाइव का भी स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, ठीक है। पाँच दस रुपये का स्टॉप लॉस बनेगा, बस जो टारगेट मिलेंगे वो पचास से सौ रुपये के आसपास टारगेट बनेंगे। तो बहुत अच्छे अच्छे लेवल पे अभी ये स्टॉक है, इसमें अच्छा किसी रैली देखने को मिल सकती है ये वाले स्टॉक में। अगर आपका स्टॉप लॉस हिट जो हो जाता है, यानी पच्चीस सौ के ऊपर ये निकलता है तो ही बाय करना है, पच्चीस सौ के ऊपर नहीं निकलता है तो आप इसे अवॉइड कर देना, क्योंकि फिर ये टाइम पास करेगा यहाँ पे, बाद में कभी ये आगे जाके ब्रेकआउट देगा तब आप बाय कर सकते हो, ठीक है। तो पहला भी आपको स्टॉक समझ में आ गया होगा, पिडिलाइट इंडस्ट्रीज। दूसरा स्टॉक मेरा जो है वो है यूनाइटेड स्पिरिट यानी मैकडोवेल्स। तो मैकडोवेल्स भी बहुत अच्छी कंपनी है, आपको पता ही है क्या करती है, वो बताने की ज़रूरत नहीं है। तो मैकडोवेल्स में भी अगर डेली टाइम फ्रेम देखो या फिर वीकली टाइम फ्रेम देखो, इसमें भी आपको अच्छे खासे जो है अच्छे खासे ब्रेकआउट पे ये स्टॉक आया है। ऑल टाइम हाई के नज़दीक ये स्टॉक है और पिछला वाला ब्रेकआउट इसने आराम से निकाला है। यहाँ पे जो एक रेजिस्टेंस हुआ करता था ये लेवल पे, ये लेवल का जो रेजिस्टेंस था उसको रिटेस्ट कर रहा है। रिटेस्ट करने के बाद ब्रेकआउट दे रहा है, बहुत दिन यहाँ पे सस्टेन भी कर लिया है और ब्रेकआउट दे रहा है। आज अच्छी खासी एक बाइंग लास्ट आवर में इसमें देखने को मिली, यानी लास्ट आवर की कैंडल भी आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ कि लास्ट आवर के कैंडल पे क्या कैंडल जो है वो आपको यहाँ पे क्लियर कट दिखा रही है कि बाइंग आई है और जो ऑल टाइम हाई पे इसने क्लोजिंग दी है, जो पिछला वाला रेजिस्टेंस है उसको भी इसने निकाला है। तो कल जैसे ये खुलता है, इसको अगर ये ऊपर खुलता है तो इसको बाइंग के साथ जा सकते हैं और स्टॉप लॉस आपका यही रख देना, ग्यारह सौ रुपये का स्टॉप लॉस आपका बनेगा, वो आप रख सकते हैं, ठीक है। तो ये, ये भी सौ डेढ़ सौ पॉइंट का मुँह आराम से दे सकता है, यानी कि इसमें कम टारगेट भी लेके चल सकते हैं आप, पचास रुपए के या फिर सौ रुपए के, यानी टारगेट लेना होगा तो बारह सौ रुपये तक ये स्टॉक आराम से दस पंद्रह दिन में जा सकता है। तो ये दो स्टॉक आपको समझ में आओगे, ये ऑल टाइम हाई है, ऑल टाइम का हाई का ब्रेकआउट दे रहा है, वो भी एक अच्छी खासी कैंडल से दे रहा है। तो दोनों के दोनों स्टॉक ये रडार पे रहेंगे और इसमें जो भी कुछ बनता है बाद में, यानी जो भी कुछ इसके रिजल्ट्स आएंगे, जो भी कुछ इसमें होगा, एक्टिविटी होगी, अगर ये कल से डाउन आ जाता है तो इसमें बाइंग रिकमेंडेशन नहीं रहेगी। इसमें सिर्फ बाइंग तभी करना है जब ये ग्यारह सौ के ऊपर अगर खुलता है या फिर ग्यारह सौ ऊपर क्रॉस करता है कल के दिन में, तो ही इसे बाय करना है, ग्यारह सौ के ऊपर ही बाय करना है, उसके नीचे अगर आ जाता है तो फिर एग्जिट हो जाना है, ठीक है। तो समझ में आए होंगे। और ये जो स्टॉक है, ये जो दोनों के दोनों दिए एजुकेशनल पर्पज़ के लिए दिए, इसके पीछे का रीज़न भी आपको बता दिया और आने वाले टाइम पे इसमें अपडेट भी करते रहूँगा कि टारगेट अचीव हुआ या स्टॉप लॉस हिट हुआ, ठीक है। तो ये सब जानने के लिए ऐसे बीच बीच में मैं स्टॉक देते रहता हूँ। ये दिवाली के लिए स्पेशल पिक्स आपके लिए ढूंढ के निकाले और मैं खुद पर्सनली भी इसमें बाइंग करने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी तक अगर चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, आपके लिए कुछ ऐसी वीडियो लेके आऊँगा। और ऑलरेडी सब्सक्राइब किया होगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, लाइक करते हो तो एक मोटिवेशन मिलता है और किसी ज़रूरतमंद या जो भी कोई INVESTING में इंटरेस्टेड रखते हो आपके घर वाले फ्रेंड्स, उनके साथ भी ये वीडियो आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर कुछ डाउट भी होगा तो कमेंट भी कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।